नमस्कार दोस्तों मैं गौतम सिंग गुखर कुलासेश में आप सभी का स्वागत करता हूँ आज आपके लिए ले कर आए हूँ What is become? Become में admission कैसे होता है? Become करने के बाद job कैसे पाएं? दोस्तों आपको हम बताने वाले हैं इस वीडियो में की become क्या है? Become में admission कैसे होता है? Become करने के बाद job कैसे पाएं? पूरे डिटर्स में मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में Become क्या है? जब कोई भी student अपनी पढ़ाई बारे तक पूरा कर लेता है तब उसके मन में सबसे पहले ये सवाल आता है कि अब उसे आगे कौन सा course करना चाहिए? जो उसको उसका अच्छा करियर बनाने में मदद कर सके भारत में वहुत सारे course उपलूबद हैं जिन्हें आप कर सकते हैं लेकिन उन course सो में आपको कौन सा course करना है ये आपके द्वारा कक्षा बारे में चुने गए सब्जेक्ट पर निर्भर करता है। आप अपने सब्जेक्ट के हिसाब से बारे के बाद कोई भी कोर्स कर सकते हैं। बीकम का पूरा नाम क्या होता है। बैचलर अफ कमवर्स होता है। यही एक undergraduate degree है जिसे आप कक्षा बारे के बाद किसी भी college या university से कर सकते हैं। इस कोर्स को पुरा करने में आपको तीन साल का समय लगता है। इस कोर्स में आपको कूल छे समेस्टर देखने को मिलते हैं। जिन्हें छात्रों ने कक्षा 11th और 12th commerce subject से किया है वही यह आपको become कर सकते हैं। जो commerce से 11th और 12th नहीं पढ़े होंगे वो लोग commerce से become जो है नहीं कर सकते हैं। accounting और bank के बारे में विस्तार से पढ़ाय जाता है। अगर आपको accounting, banking, business, finance में इंस्टेश्टेड हैं यदि आप चाहते हैं अगर आपको अच्छा लगता है business और banking में तो आप undergraduate course को कर सकते हैं। बीकम करने के लिए क्या योगता चाहिए बराहुई पास होना चाहिए आपको, बीकम करने के लिए बराहुई पास आपको होना चाहिए और ओभी आपको commerce से जो है आपको पास होना चाहिए। यदि आप वराहुई कक्षा PCM सब्जेक्ट से भी पूरा किया है तो आप वीकम असानी से कर सकते हैं और इस कोर्स को करने के लिए आपके पास कक्षा 12 में कम से कम 45-50 पर 30 आपका जो है माक्स होना चाहिए दोस भी पास करने के बाद 2 या 3 साल का डिप्लोमा कोर्स अगर आप किये हुए हैं तब भी आप इस कोर्स को कर सकते हैं आप इस कोर्स को डिस्टेंस से भी कर सकते हैं डिस्टेंस कॉलिज जो होती हैं उनसे भी आप इसको कर सकते हैं Become course में admission कैसे ले? अगर हम become course के admission process की बात करे तो, आप इस course में दो तरीके से admission ले सकते हैं. पहला आप इस course में merit-based पर admission ले सकते हैं और दूसरा intranse exam-based से. ज्यादा तर college में आपको merit-based पर ही admission मिल जाता है, यानि कि आपके कक्षा बारे के माक्स के अधार पर आपको admission मिल जाएगा लेकिन कुछ ऐसे high extender के college हैं जहां आपको admission लेने के लिए आपको exam देना पड़ता है तो अगर आपको उन college में admission लेना है तो आपको पले exam देना होगा आप जिस college और university में admission लेना चाहते हैं उस विश्व विद्याले के परवेश कर जाले में जाकर offline भी आप आवेदान कर सकते हैं वीकम की फी कितनी होती है इस course के फी की बात करने से पहले ये जानने कि इसमें आपको दो परकार की college मिलते हैं एक private और एक government प्राइबेट कॉलेज से विकम करते हैं तो आपको लगबग 10,000 से लेकर 1,000,000 पर annual तक भी आपको देना पड़ेगा यदि आप government university से विकम करते हैं तो आपकी फीश लगबग 5,000 से 15,000 पर annual तक हो सकती हैं बिकम के फीश आपके द्वारा चुने गए college पर निर्फर करता है लेकिन government college के फीश प्राइबेट कॉलेज के फीश से मुकाबले बहुत कम होता है बिकम कोर्स में 20 कितने होते हैं बीकम कोर्स तीन साल का कोर्स होता है छे समेस्टर होते हैं और छे समेस्टर के हिसाब से इसका कोर्स डिभाइडेड होता है बीकम कोर्स में आपको वही चेज पढ़ाई जाती है जो कमर्स से जूरी होती है कोर्स को आपको ज्यादा डीपली पहणना भी जरूरी होता है ताकि कि आप अच्छे अंक प्राप्त कर पाएं चलिए अब आपको हम बताते हैं कौन-कौन इसमें सब्जेक्ट होते हैं Accounting, Economist, Business Law, Esthetist, Communication, Business System Analysis, Economist, Transport, Economist, Marketing, Insurance, Finance, Management Science, Mathematics तो दोस्तों आपको हम बताते, Operation, Management तो यह Become कोर्स के कुछ सब्जेक्ट जो आपको इस कोर्स में देखने को मिलते हैं आपको Become में इसी तरह के सब्जेक्ट पढ़ाय जाते हैं, इस कोर्स में आपको लगबग 5-7 सब्जेक्ट पढ़ाय जाते हैं और यह सारे सब्जेक्ट आपके कॉलेज पर डिपेंड करते हैं, कि आपको कॉलेज में कौन-कौन से सब्जेक्ट एबलेबूल है, Become में खासकर Math, Account और Economy सब्जेक्ट पर ज्यादा जोर दिया जाता है Become करने के फायदे क्या है? अब हम बात करते हैं, Become करने के फायदे क्या है? तो चाहे तो यह कोर्स कर सकते हैं और इस कोर्स को करने के बाद आपके पास बहुत से छेत्र में जौग Opportunity मिलती है जैसे कि आप सब जानते हैं कि Become UG यानि कि Under Graduation Course है जो आप इस कोर्स को पूरा कर लेते हैं तो उसके बाद बहुत से competitive exam जैसे SSC, UPSC, UPP exam भी दे सकते हैं जिसमें आपसे graduation degree मांगा जाता है साथ में आप इस competitive exam को किलियर करके सरकारी नौकरी भी पास सकते हैं इसके साथ और भी फायदे हैं Become course के जैसे आप इसे complete करने के बाद private job भी कर सकते हैं या फिर आगे की study, m.com, m.b.a, m.c.a भी कर सकते हैं Become करने के बाद आप एक graduate कहलाते हैं ये बात तो आपको पता होगी साथ में अगर आप अगर आपने Become एक अच्छे college या university से किया तो आपको किसी भी company में एक अच्छे पोस्ट पर नौकरी मिल सकती है Become करने के बाद placement कहा होती है, job कैसे होती है आपकी अब हम बात करते हैं कि जब आप Become complete कर लेते हैं तब आपकी job या placement कौन सी company में हो सकती है बहुत सी एसी company है जहां आपकी job भी काम करने के बाद लग सकती है जैसे HDFC bank, BBT limited, HSBS are the top recruited, Tata consistency service limited, Forging Trade Center, योग तो ये कुछ कमपनिया है जहां Become करने के बाद आपकी job लग सकती है इसके अलावा भी बहुत सी company हैं जहां आप Become करने के बाद जौब कर सकते हैं Become करने के बाद job जो है आपको ये तो आपको पता चल गया है कि Become करने के बाद आपकी job कौन सी company हो में लग सकती है अब हम बात करते हैं कि आपकी उन company हो में job कौन सी position पर job लग सकती है या यूँ कहे तो आपको Become करने के बाद क्या बन सकते हैं accountant, operation manager, financial analysis, finance manager, account executive तो Become करने के बाद आप इन सभी में से किसी भी एक चीज़ पर बन सकते हैं और किसी भी अच्छी company में job के अपने एक अच्छा career बना सकते हैं Become करने के बाद salary कितने मिलती है salary की बात करे तो इस course को करने के बाद आपको लगभग 3-5 लाग per annual मिल जाता है तो यह ज्यादा या कम भी हो सकता है आपको position और job location पर निर्भर करता है साथ ही में जैसे जैसे आपका experience बढ़ेगा वैसे ही आपको salary भी जो है बढ़ते जाएगा अब हम आपको बताते हैं become करने के लिए college कौन है become करने के लिए आपको भारत में बहुत से top level के college है जैसे शिरी राम college of commerce डेलाई, लेडी सिरी राम college for women निव डेलाई मदरास Christian college चेनाई, स्टी एक्सिवर college कोलकात्ता, हंस राज college डेलाई इथी राज college for women चेनाई, मनेजमेंट डेवलोप्मेंट इंस्टिउट गुरगावा तो दोस्तो आपका ये था wagon करने के लिए college के नाम जहां से आप baggage कर सकते हैं तो दोस्तो आपको ये वीडियो कैसा लगा, अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सबस्क्राइब नहीं किये तो पिली चैनल को सब्सक्राइब करें और वेल आइकन दबादें ताकि अगले वीडियो को रूट्पिकेशन आपको उम्मित्ते रहेगा थेंक्यू दोस्तो राधे राधे दोस्तो